एक गाँव में मोनू नाम का एक किसान अपनी पत्नी राधा के साथ रहता था। कुछ ही दिनों में उन्हें एक बेटा पैदा होता है, जिसका नाम वो विहान रखते हैं। एक दिन जब किसान अपने खेतों से घर लौट रहा होता है तो उसे एक कुत्ते का पिल्ला दिखाई देता है। वो उसे अपने साथ घर ले आता है। अरे, आप इस कुत्ते के पिल्ले को घर क्यों लेकर आ गए?
ये अकेला रो रहा था, काफी बीमार और कमजोर भी लग रहा था, इसीलिए मैं इसे अपने साथ ले आया।
मगर इसे हम यहाँ नहीं रख सकते, विहान बहुत छोटा है।
तो क्या हुआ, ये और विहान एक साथ बड़े होंगे, तुम चिंता मत करो, ये बड़ा होकर घर का और विहान का दोनों का ध्यान रखेगा।
ठीक है। राधा विहान और वीरू दोनों का ध्यान रखने लगती है। दोनों एक साथ बड़े होने लगते हैं। देखते ही देखते सात महीने बीत जाते हैं और विहान अब बड़ा हो जाता है। राधा अभी विहान को वीरू के भरोसे छोड़ने लगती है। वीरू, मैं सब्जी खरीदने के लिए बाजार जा रही हूँ, पीछे से तुम अपने भाई विहान का ध्यान रखना। वीरू सोए हुए विहान की निगरानी कर ही रहा होता है, तभी थोड़ी देर में एक सांप घर में घुस जाता है। वो विहान के पास दूध देखकर उसकी तरफ बढ़ ही रहा होता है कि वीरू उस पर धावा बोल देता है। दोनों के बीच खूब लड़ाई होती है और सांप मर जाता है, मगर इस लड़ाई में वीरू के मुंह में खून लग जाता है। अभी थोड़ी देर में दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आती है। वीरू, ए वीरू, देख मैं तेरे लिए बाजार से आज ब्रेड और बिस्कुट लाई। अरे तेरे मुंह में ये खून कैसे लगा? भग, हे भगवान, कहीं तूने मेरे विहान को कुछ कर तो नहीं दिया? छोड़ मेरे ड्रेस, मेरे प्यार का ये बदला दिया तूने, आज तुझे सबक सिखाती हूँ। राधा पास ही पड़ी एक लकड़ी उठा लेती है और वीरू को बहुत मारती है। वीरू बार बार कमरे की तरफ इशारा करता है। चला जा यहाँ से, आज के बाद कभी यहाँ मत आना। ताश वीरू वहाँ से चला जाता है और राधा कमरे में अंदर जाती है तो मरे हुए सांप को देखती है और उसके पास ही विहान अपने खिलौने के साथ खेल रहा होता है। ये सब देखकर राधा की आंखें खुली रह जाती है और वह तुरंत बाहर भागकर जाती है।
वीरू, हे वीरू, मुझे माफ़ कर दे। मैंने तुझे कितना गलत समझा। अपनी माँ को माफ़ कर दे। मगर तब तक बहुत देर हो चुकी थी और वीरू हमेशा के लिए वहाँ से जा चुका होता है। राधा हमेशा वीरू की प्रतीक्षा करती रहती है, मगर वीरू कभी नहीं लौटता। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि पूरी बात जाने बिना कभी भी प्रतिक्रिया नहीं देनी चाहिए।
अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।